नमस्ते मैं, मेरा नाम यमनिका चोहान है और मैं 11 आट्स की स्टूडेंट हूँ आज मैं आपसे गुट टच और बैट टच की बारे में कुछ सवाल पूछना चाहते हूँ, कुछ जानकारी लेना चाहते हूँ सबसे पहले क्या आप अपना इंट्रोड़ोक्शन दे सकती हैं मेरा नाम धर्मिष्ठा पंड्या है, मैं एजुकेशन डिपार्मेंट में अज़ टीचर काहरे रत हूँ और वॉलेंटियर की तौर पर मैं गुट टच बैट टच की बारे में सभी विध्यालों में जाकर अगस्ट 2019 से यह चालू किया है और अब तक लगबग में चार सो से ज़्यादा से सेशन इस सम्मनित ले चुकी हो मैं मतब आपने पहले भी सेशन यू लिये हैं तो आपका अनुभव नियू लूप के स्टूएंट के साथ के सा रहा बहुत शार्माइंड है और सबसे पहली बात तो यह लगी कि मुझे ऐसा नहीं लगा कि मैं इन बच्चों के साथ गुट टच बैट टच को लेकर पहली बार बात कर रहे हूं बच्चे सारी जानकारिया जानते हैं जबकि इतने छोटे-छोटे हैं इनोसेंट हैं फिर भी इ स्कुल से बहुत जादा इनको इनफोर्मेशन इस बारे में दी जा रही है और यह यह अवेरनेस इट्स मस्नेसरी इस चीज के बारे में क्यूंकि हम स्टुरेंट्स के साथ तो सेशन लेते रहते हैं काफी और आपको भी स्टुरेंट के बारे में तो पता होगी बट अगर अगर अगर आप पैरेंस को बोलना चाहे औहर है ऐंको इसला देना चाहे तो आप क्या दे सकती है बलकुँ आपका यी कॉशन बिल्कुल है कैसे करें कि बच्चा कुछ गलत ना सिख जाए जबकि आज बच्चा सभी कुछ जानता है मोबाइल का जमाना है हम आके बहुत बढ़ चुके हैं तो हमारी यह अधुरिक्ता कि इस यूग में अगर हम अपनी छोटी सोच को लेके चलेंगे कि हम बच्चों से कैसे बात करें त कानः के हो रहते हैं तो तो उनको और अपने विलेटिव जब गलत जब रहते हैं क्योंकि आजकल बढ़नें सदुरेट धार कामकाजी होने करान बहार जाते रहते हैं तो बच्चों को फहीं चीजों को भाफना है कि कौन उनके साथ कब गलत कर सकता है बहार और कर जैसे के कीज और ओर हो रहा है घर में कुछी ऐस फुट का ओर हो रहा है तो बच्चों को इस चीज की लिए अवेर करना होगा कि आपकी डॉर्बेल बचते ही वह यह पहले कि हमें डॉर उपन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए तो मुझे लगता है कि पैरेंट्स को सबसे कि आप से किसी ने आपके अपनी खुब की परस्टनल को जानकारी दी हो या ऐसा कुछ सांजा किया हूं उनकी कोई इककर तो अपने उसको कैसे सॉल्व किया अगर जी बिल्कुल में क्या है कि कुछ ऐसा इतना हद तक नहीं हुआ था पर ऐसा केते हैं कि जैसे कि फिलिंग नह कई किसी वाहन से जाना होता है या पैदल कहीं दूरी पर जाना होता है तो हमारे साथ ऐसा हो रहा है तब इस तरह का मुझे पता चली तो मैंने उनके घर पर इस चीज की बाग की फिर उन्होंने उस लड़की के लिए ऐसे वाहन की वेवस्ता करती जो उनको वहां पर छोड करके उन्हें अवेर कर सके तो क्या सिति देखती हैं अभी तो बहुत पहेंकर इस्तितिया में देख रही हूं मुझे ऐसा लगता है कि महिलाओं के साथ क्या यह आपको अगर बताए जा कि 100% यह हम अपना सर्वे करते हैं तो 53% बॉइस के साथ भी ऐसा बीहेवियर मिस बीह होता है प्याली तो मैं कहूंगी कि इसकी शुरुवात हमें घर से करनी होगी माता पिता जितनी अपनी बेटी को बाहर सुरक्षित जाओ अपने शरीर को ढख के जाओ किसी से खुल के बात मत करो हसो मत यह सारी जो चीजें सिखा रहे ना उसे कहीं ज्यादा अपने बेटों को सिखाएं कि उन्हें अपने साथ पढ़ने वाली लड़कियों के साथ किस तरह से बात करनी चाहिए किस तरह से उनसे बिहेवियर करना चाहिए तब ही हमारा समाज सुरक्षित रह सकता है क्योंकि विकृत मान सिकता ही इन सारी जो घटना गट्री उनका कारण होती है तो सबने बाथ अच्छा कुछ सिखा थेन्ने बात है thank you thank you very much